उहिली भकारी भरी धान रब कोदु हुन थेयो बोरा भरी नून बारी भरी तरकारी मदूस भरी मरमसला हुन थेयो गोटमा दुई उटा लईना वैशे हुन थे योटा बर खालाई और को हिंध लाई दुद बारे मास उपलबद हुन थेयो चीनीकु टंटो थियेना, चीया पत्तीकु टंटो थियेना, अधिकांग शाकाहारी थियो, माशु खानेली बनमा चरीरा हुरकेको टीसी लो खलशी खान थि, सुई गोची गोची चार कीलु फुलायको बोईलर खानी चलं थियेना, शाक सुकाय रा गुंद्रू, मुला सुकाय रा सिनकी बनाव थी, करकोलो काटे रा चोल्टी बनाव राग थी अनिकाल र दुर्बिक्षमा कायम लागने स्ता ड्राइफुड हरू घर घरमा हों थी, ताकी आपत कालमा प्रयक करन पायोस बिहाने उर्थी, नुआउ थी, तुलस्ची को मत्मा गयरा माला जपती, जल चड़ाउ थी, सारीरिक सुद्धता को ख्याल थी बेद पर्थी, उपनिश्द पर्थी, नभए वासिकामे चली आयका सुललित पदावली पर्थी, बिहान बिहाने गर्येकू आब रितिले ग्रन्थारू कंठस्ता हूं थी सिलोटोमा मसलात पिस्ता मयलाहर का हाथ दर आउन्थी, ठेकीमा मही गर्र घुर्र पार्दा पुरू सरू का हाथ दर आउन्थी बिहान न उठेरा मैलाहरू घर घोट को काम गड़ते पुरूसरू घास को भारी लियराओ थे घर र घोट को काम लेज सरीर लाई कसरत पोक थे ओ कसेलाई मानिक वाग गर्ने आवसेक्ता थे न रिफाइन गरीकु तिल आयके थे न गेस्टिक पनी कसेलाई उंबै न थे गेउकु चोखीन खान थे पचास पस्पनन किलाकु धानको बोरामा थे और कु बोरा खापे रब्बुकी हिन्डे तागत भायका बलिया बांगा मान चे ओन थे मुही पारेर अगेनमा नमनी चड़ायरा गर्माने बास्नमाय बनाव थे गर्मा आगु बानले हुनाली मच्छर जिंगार चमेरा पस्ते न थे सर्शुपायको ख्याल गर्थे अईले जहें कुठे पिच्छे वास्रूम थेनन गर्बायरा टाडा दिशाप पिशाप गर्थे दिशाप गर्दा कपडा फेरेरा गर्न पर्थे दिशाप पिशाप गर्येका कपडा लगायरा खाना न परोश वनेर दोती फेरेरा डिनो खान थे सके खरानी न सके माटो ले हाथ दुन थी दिशा गरे पछी गार पटक पिशाब गरे पछी साथ पटक हाथ दुने नियम थियो खरानी पानी ले हाथ दुन थि दिशा पिशाब गरे पछी योनांग राम्रुसंग दुने चलन थियो पानी नबाय का ठामा पखानला पाइदैना वरेर दिशाप्पिसाबने गर दैना थे खानु अगी बली बईश्देव हुन थियो पहिलू गाज, कागलाई, दोस्रुगाज, गाईलाई, टेस्रुगाज, कुकूरलाई घरबाई राके दियाका, खाना मा चरा चुरंगी कीरा फटाइंगरा रमाऊँ थे घरबित्र कीरा फटाइंगरा को आगामन कम उँँ थियो अगनामा खाना चलाऊ थे, खानामा कुने रसाइन वा बिक्रित पदा थबाई दुवाँ गनाऊ थियो आगो रंग बदले रवल थे, अनि खाना खान थे, खाना खाय पची मही प्यूँ थे, महीले पजाऊ थे बिहान उठने बित्ती के तामा को अंखरा को पानी प्यूं थी इसलि दिशा खुलाओ थी शुतनु अगी मन्ता आतो दूद प्यूं थी इसलि निन्रा लाग थी ताइड जिन्स लगावने चलन थी एना शरीलाय आरमदेने खालको कपड़ा लगाव थी पिता पूर्खा का न पोखरी बनायकोले अजेई पनी पोखरी का नाम मा गाउं हरू एत्र तत्र वेटेंचन। पाप लाग ने डरले पोखरी यरू फोर गर दैना थे। बरसात को पानी पोखरी मा रिजब हुन थियो। फल्सोरू कुवा मूल जस्ता पानी का सुरोद बारे मैना रसाई रहन थ प्रकृति प्रेम अनौठु थियो। प्रकृति कु सम्मान सबेले गरून भनेर प्रकृति लाई इस्वोर का अवतार संगजोर थी। विष्णु कु पहलो अवतार मस्चे भनेर माचा लगायत पानी मा वसने जलचर प्राणी माती प्रेम गरी। दोसरो अवतार कुर्मा वनेर कछुआ लगायत पानी र जमिन दोवई तिर वसने उभायचर प्राणी माती सम्मान गरी। तेस्रो अवतार बराहा वनेर केबल जमिन मा मातरे बासने बदल लगायत का स्तल्चर माती प्रेम गरी। नर्शियों वनेर दोई प्रजातिको मिलन बड़ पईदा भायका क प्रश याँ खचर प्रजातिका प्राणी माती सम्मान गरी। रेक प्राणी लाई कुने इन कुने देवताको बहान बनायर सम्रक्षन को अधिकार दिये। यो अवतार सिद्धान तको बिल्कुले मिल्दो जुल्दो शुरूप मा पछी चाल्स डार्विन ले क्रामिक विक आसको सिद्धान तको बैख्या गरे। गोड शारीरा गायवुस्तु पालने हुनाले जमीन मलिलू थियो। विकासी मल हालेरा रसायने खेती गरने चलम थिये न। अन्नपात बिल्कुले अर्गानिक उभजिन थियो। घर-घर मा जड़ी भूटी का जानकार थिये। बिरा आत्मानी स्वास्ते जिवन सालीको यो हंदा अनुपम नमुना की होला। तेसेले उबेला ना कोरोना थियो, ना इबला थियो, ना सार्स थियो, ना इन्फ्लुएन्जाने थियो। यो आर्टिकल कसले लिखनु भायको हुँ। तो आधिकारी कृप मा मले था सायना। यो मल शेर करनी, तो महला बनी राम रोला आगे मने कृपया, यो आर्टिकल लाई, शेर करतीना नमुना कला।